नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आज के सत्र में। आज है 5 September 2023 और हम पुनः उपस्थित हैं the Hindu Analysis के साथ। सबसे पहले आप सभी को शिक्षक दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। आप सभी शिक्षक दिवस जोश, उल्लास, उत्साह के साथ मनाएँ एवं अपने शिक्षकों के प्रति आदर, सम्मान, सत्कार व्यक्त करें। वही शिक्षकों का भी कर्तव्य बनता है कि वे अपने छात्रों के प्रति समर्पित हों और उन्हें एक, एक तरह से ऊंचाइयाँ दें, जीवन में न्यू हाइट्स दें, ताकि वे अपने लक्ष्य को आसानी से प्राप्त कर सकें। तो शिक्षक दिवस एक तरह से छात्रों और शिक्षकों के बीच जो कॉम्बिनेशन है, जो सहयोग है, उसको दर्शाता है कि ये दोनों जो हैं एक तरह से भारतीय परंपरा के, भारतीय संस्कृति के ध्वजवाहक हैं और शिक्षक छात्रों के लिए मार्गदर्शन के प्रमुख स्रोत हैं। तो छात्रों को चाहिए कि वो शिक्षक से ज़्यादा से ज़्यादा ज्ञान प्राप्त करें एवं अपने जीवन को सफलतम बनाएं। अब हम अपने टॉपिक को मूव करते हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं, हम कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक को कवर करते हैं the Hindu Analysis में। उस क्रम में हमारे पास जो पहला टॉपिक है ये टीयर्स अपार्ट है। इसमें चर्चा की गई है एक देश एक इलेक्शन, यानी वन नेशन वन इलेक्शन, एक राष्ट्र एक चुनाव को लेकर के। एक बार पूरा ब्रीफ में समझ लेते हैं कि आखिर ये सरकार ने स्टेप क्यों उठाया। तो सरकार ने क्या किया है, केंद्र सरकार ने पूर्व राष्ट्रपति, भूतपूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद की अध्यक्षता में एक समिति की घोषणा की है, जो समिति संभावना तलाश करेगी कि क्या एक राष्ट्र एक चुनाव संभव है और संभव है तो किस प्रकार से संभव है आदि पर ये संभावनाएँ तलाश करेगी। इस बार हम अगर बात समझें आखिर ये बात क्यों की गई है, वन नेशन वन इलेक्शन की चर्चा तो पहले से चल रही थी। तो इस साल क्या है, नवंबर दिसंबर में मिजोरम, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, राजस्थान में विधानसभा चुनाव होने हैं। उसके बाद फिर अभी वन नेशन का वन इलेक्शन की बात उठाई जा रही है। तो इसको लेकर विपक्ष की ओर से हालाँकि आलोचना भी हुई है। दूसरी ओर कुछ लोग इसे एक तरह से डाइवर्जन भी बता रहे हैं। लेकिन सरकार का ये एक तरह से इरादा है कि इलेक्शन जो है, जो खर्च है, जो बार-बार इलेक्शन होते हैं, बार-बार लोगों का जो ध्यान है वो बंटता है, बार-बार लोगों को अधिक समय भी देना पड़ता है और एक तरह से प्रायः कहीं ना कहीं इलेक्शन होते ही रहते हैं। तो सरकार चाहती है कि इसको हम ना एक, इस, एक तरह से सूत्र में सेट कर दें इसे हम। तो फाइनली सरकार चाहती है कि वन नेशन वन इलेक्शन, एक राष्ट्र एक कानून लागू, एक चुनाव लागू हो। और वहीं अगर बात करें इसकी तो कैसे इसको लागू किया जाएगा, तो संविधान में संशोधन करने होंगे, राज्यों की सहमति लेनी होगी और राज्य विधानसभाओं को भंग भी करना होगा। और विशेषकर ये भी इंश्योर करना होगा कि बीच में ही मान लीजिए किसी राज्य में बीच में ही विधानसभा भंग हो जाती है, किसी तरह की विशेष परिस्थिति हो जाती है, वो भी एक तरह से चुनौती होगी वन नेशन वन इलेक्शन के सामने। फाइनली ये जो है पूरा मामला कमेटी के पास है, समिति के पास है, समिति का गठन किया गया है, वो जो निर्णय देगी, वो जो सुझाव देगी, उस पर विचार विमर्श करते हुए आगे बढ़ा जाएगा। हालांकि इसके पक्ष में और विपक्ष में बातें अभी उठेंगी ही। तो अब बढ़ते हैं अपने टॉपिक्स की ओर। वर्ड बाय वर्ड एनालिसिस करेंगे, पूरा समझेंगे आखिर इसमें क्या कहा गया है। मैंने ब्रीफ में आपको बता ही दिया इससे पहले। अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, पुराने मेंबर हैं तो लाइक, comment और शेयर जरूर कीजिए। One nation one election militates against federalism, tiered governance. इसमें कहा गया कि जो एक राष्ट्र एक इलेक्शन है, ये एक तरह से देखा जाए तो संघवाद और बहुस्तरीय शासन के ये विरुद्ध जाता है, अगेंस्ट जाता है। एक राष्ट्र एक चुनाव कैसे जाता है, पढ़ेंगे आगे। In a multi-tiered governance system such as the One India, Union of States electoral democracy works by allowing people to choose their representatives for each tier based on their perception of who is best suited to represent them for each specific tier. अगर अगर बात करें बहुस्तरीय शासन प्रणाली जो भारत में जैसे है कि राज्यों का संघ है, या फिर भारत में आप देखो कि स्थानीय स्तर के भी चुनाव होते हैं, राज्य स्तर के चुनाव होते हैं, फिर केंद्र स्तर के चुनाव होते हैं। तो इस समय चुनावी लोकतंत्र जो एक तरह से है उसमें लोगों की धारणा जो है हर एक इलेक्शन के हिसाब से अलग-अलग होती है। खासकर मैं बात करूं अगर, अगर केंद्र में सरकार, सत्ता की बात आती है तो लोग देखते हैं कि कौन सरकार विदेश नीति को सही तरीके से संभालेगी, देश नीति को सही से संभालेगी। और जहाँ तक राज्य स्तर की चुनाव की बात आती है तो स्थानीय शासन के मुद्दे सामने आते हैं, लेकिन जो लोकसभा के चुनाव में स्थानीय शासन के मुद्दों को ध्यान में नहीं रखा जाता, स्थानीय मुद्दे उस पर हावी नहीं होते। जहाँ तक पंचायत की चुनाव है उसमें भी स्थानीय मुद्दे हावी होते हैं। तो हर एक चुनाव का अपना एक विशिष्ट गुण है, उसके अपने विशिष्ट लक्षण होते हैं, उसी के आधार पर वो इलेक्शन लड़े जाते हैं। There is a reason why there is a demarcation of power between union, states and local body institutions and why there is a voter mandate every 5 years to elect representatives for parliament, assemblies and local bodies. अभी मैंने आपके सामने चर्चा की कि पार्लियामेंट, असेंबलीज और लोकल बॉडीज की, संसद और एक तरह से राज्य विधानसभा कहें उसकी, और फिर, आ, स्थानीय निकाय चुनाव की, जैसे कि मुखिया का, सरपंच का आदि का चुनाव जो होता है। तो विधानसभा अगर आप देखें यहाँ पर कि संघ राज्यों और स्थानीय निकाय संस्थानों के बीच शक्ति का सीमांकन है कि हर एक की शक्तियाँ क्या हैं, अलग-अलग हैं, है ना। राज्य की शक्तियाँ कुछ और हैं, केंद्र की कुछ और हैं और स्थानीय निकाय की कुछ और हैं। और इनका चुनाव करने के लिए हर एक 5 साल में एक मैंडेट आता है, इलेक्शन होता है, फिर डिसाइड होता है। तो ये जो बातें हैं ये वैसे नहीं होती, एक तरह से सिस्टम बना हुआ है। The demarcation allows for specific roles for each representative across their tiers and suggested various voter choices that could be based on party affiliation, candidate strength, ideological positions or simple socio-economic reasons specific to each constituency. अगर यहाँ पे बात की जाए तो चुनाव जो 5 साल में होते हैं, ठीक है, तो सीमांकन जो इसका है, डिमार्केशन जो है, ये हर एक, हर एक प्रतिनिधि के लिए विशिष्ट भूमिकाओं को सक्षम बनाता है और विभिन्न प्रकार के मतदाता विकल्प सामने आते हैं। जहाँ तक कि पार्टी एफिलिएशन की बात आती है, उम्मीदवार की स्ट्रेंथ की बात आती है, आपकी आइडियोलॉजिकल स्थिति की बात आती है, उम्मीदवार की वैचारिक स्थिति क्या है, उसके पार्टी की वैचारिक स्थिति क्या है, आदि आदि कारण इसमें होते हैं। अगर आप देखें यहाँ पर आंध्र प्रदेश, सिक्किम जैसे कुछ राज्यों में एक साथ विधानसभा और संसदीय चुनाव होना महज एक संयोग है, क्योंकि उनका जो चुनावी चक्र है ना वो संसदीय चुनावों के साथ मैच करता है, मेल खाता है। हम बात की बात की मैंने की आंध्र प्रदेश और सिक्किम की, ठीक है। तो ये मेल खाने की बात है उसमें। The BJP-led union government's trial balloon exploring the feasibility of simultaneous elections for all levels through a committee led by former President Ramnath Kovind militates against the foundational idea of multi-tier governance and is anti-federalist. अब इसमें कहा गया कि बीजेपी शासित केंद्र सरकार है, यानी बीजेपी का अभी सत्ता पर है, इसमें जो सरकार जो एक तरह से संभावना तलाश रही है कि हम साइमल्टेनियस इलेक्शन करें, एक ही साथ इलेक्शन करें। साइमल्टेनियस होता है एक साथ, सभी स्तर पर, सभी स्तर पर यानी कि राज्य स्तर पर भी, केंद्र स्तर पर ही। और ये समिति के माध्यम से इसकी घोषणा की गई है कि समिति इस पर विचार करेगी और समिति के अध्यक्ष हैं भूतपूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद। तो इसमें एक तरह से हानि का खतरा है कि जो मल्टी टायर गवर्नेंस है, जो बहुस्तरीय शासन है और जो एक तरह से उसका जो आधार है उसके उसको नुकसान पहुंचने का डर है और जो एक तरह से ये एंटी फेडरलिस्ट है ऐसा कहा गया है। Dangerously one of the committee term of reference to examine the recommend if the amendments to the constitution for the purpose of holding simultaneous elections would require ratification by the states. यही मैंने कहा आपसे, इसे राज्यों की सहमति लेनी पड़ेगी। ये एक बड़ा पेचीदा सवाल है। जब proposition that is anti constitutional and will not stand legal scrutiny, it also advance. यहाँ तक समझ लेते हैं पहले, लीगल स्क्रूटनी तक की बात यहाँ पे आई है। ये जो प्रस्ताव है ना, जो संविधान विरोधी है, राज्यों द्वारा अनुसमर्थन की जो आवश्यकता इसमें है ही, एक साथ एक चुनाव कराने के उद्देश्य के लिए। और दूसरी बात यह है कि कानूनी अगर जांच का सामना आएगा तो ये आ, एक तरह से थोड़ी समस्या तो आती ही है। और ये एक ऐसे उद्देश्य को भी बढ़ाता है जहाँ विधानसभाओं का जो कार्यकाल है ना वो सीमित हो जाएगा। मान लीजिए किसी कोई विधान अभी कहीं दो साल पहले इलेक्शन हुए हैं तो उसका फिर विधानसभा कार्यकाल समाप्त हो गया, पाँच साल तो हुआ ही नहीं वो, तो ये कर्टल करेगा कई सारे इलेक्शन असेंबलीज को, ठीक है। An untenable prospect. Ostensibly, the proposal speaks of the need for simultaneous elections as a cost-cutting exercise, allowing voting in parliament, assembly, municipal and panchayat election one go. ये मैंने आपको बताया कि खर्च कम करने की, व्यय करने कम करने की बात है कि विशेषकर मान लीजिए कॉस्ट कटिंग एक्सरसाइज कैसे है ये, क्योंकि इससे क्या होगा, पार्लियामेंट्री इलेक्शन जो सेंट्रल स्तर का इलेक्शन है वो, आ, उसके बाद फिर बात करें म्यूनिसिपल यानी कि एक तरह से आ, केंद्र स्तर का हो गया, विधानसभा चुनाव हो गया, और आ, जो नगरीय चुनाव है जो नगर पालिका के होते हैं और पंचायत इलेक्शन, ये सब साथ होंगे तो कॉस्ट कटिंग तो होगी है ना, व्यय में कमी होगी। It also stems from the flawed notion that governments are forever in campaign mode because of the frequent assembly elections. इसमें एक और तर्क दिया गया है कि जो एक तरह से सरकारें जो होती है ना हमेशा कैंपेन मोड में ही होती हैं, क्योंकि बार बार जो इलेक्शन आते रहते हैं ना, तो सरकार एक कैंपेन मोड में आती है, तो सरकार चाहती है कि हम इसको एक बार में ख़त्म करना चाहते हैं, इलेक्शन साथ ही हो जाए। First, there is no study to prove that there will be significant cost saving with simultaneous elections and in any case the cost incurred in the conduct of elections are not essentially wasteful as there is multiplied uh, multiplier effect to campaign spending and economic activity around polls. सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि मान लीजिए कॉस्ट कटिंग है, लेकिन इसको प्रमाणित करने के लिए, इसको सिद्ध करने के लिए कि सही में कॉस्ट कटिंग होगा, ऐसा कोई अध्ययन हुआ नहीं है। ऐसा कोई अगर अध्ययन हुआ हो तो भी बात बने, ठीक है। दूसरी बात अगर देखें यहाँ पे लागत बचत होगी कहा जा रहा है, तो किसी मामले में चुनाव के संचालन में होने वाली जो लागत है ना, वो बेकार कैसे है, क्योंकि चुनाव के दौरान जो प्रचार खर्च है और जो आर्थिक गतिविधियों पर कई गुना भार पड़ता है, ठीक है, चुनाव खर्च भी तो होते हैं। Elections for different levels also allows voters to hold their representatives to account and for their specific grievance to be noted. और जो कई स्तर पर जो इलेक्शन होते हैं ना, उससे जो मतदाता को ये भी मौका मिलता है कि वो अपने रिप्रेजेंटेटिव को जिम्मेदार ठहरा सकें, अपनी विशिष्ट शिकायतें उनके सामने रख सकें। Second, the conduct of various elections at different points of time is to only elect representative for the tiers and not and is not a referendum on just one tier or even an individual leader or every point of time as the BJP has uh, sought to make it. अगर यहाँ पर देखा जाए, अगर समझा जाए कि अगर मान लीजिए कि अलग अलग समय पर विभिन्न चुनावों का संचालन जो है केवल इन स्तर के प्रतिनिधियों का चुनाव करना होता है एक तरह से। दूसरी बात यह है कि जिस प्रकार की मांग की गई है इसको लेकर आलोचना तो हो ही रही है। अगर नागरिक और राजनीतिक समाज के लोगों की बात करें, जो सिविल और पॉलिटिकल सोसाइटी के लोग हैं, जो आम जनमत की राय है, are committed to India's federal structure should argue for separation of the Lok Sabha election from polls to assemblies as the campaign is where democratic choices may vary. अभी जैसे मैंने अभी बात की हमने कि आ, जैसे कि अभी चर्चा ये हुई कि जो सिविल सोसाइटी के लोग हैं और जो पॉलिटिकल सोसाइटी के लोग हैं वो इस बात को लेकर कमिटेड हैं भारत की जो संघीय संरचना है उसको लेकर के, कि बात यहाँ पर यह है कि लोकसभा इलेक्शन जो है वो विधानसभा चुनावों से अलग है। कैसे? क्योंकि विधानसभा चुनाव के जो इशूज होते हैं, कैंपेन इशूज जो हैं, चाहे वो लोकसभा की बात हो या विधानसभा की, दोनों अलग अलग हैं और डेमोक्रेटिक चॉइसेज भी अलग अलग हैं। लोकसभा के लिए आपकी चॉइस कोई और पार्टी होती है, विधानसभा चुनाव के लिए आपकी चॉइस कोई और पार्टी होती है। In any case, unless the term of the each Lok Sabha and Assembly is fixed and premature dissolution for whatever reason is barred, the, uh, this the idea is unworkable. अगर दूसरी बात यहाँ बात करें, किसी भी स्थिति में अगर मान लीजिए प्रत्येक लोकसभा और विधानसभा का कार्यकाल निर्धारित नहीं होता और किसी भी कारण से इसके विघटन पर रोक नहीं लगाई जाती है। कई बार ये होता है ना, विधानसभा पहले भंग हो जाती है, पार्टी की सरकार गिर जाती है किसी पार्टी की, चाहे वो सेंटर में हो या वहाँ पर हो, आई I mean mean, ये राज्य स्तर पर हो, तो कहीं की भी सरकार मान लीजिए समय से पहले गिरी तो फिर ये विचार काम नहीं करेगा। एक देश एक इलेक्शन का, एक देश एक चुनाव का विचार फिर अव्यवहारिक हो जाएगा, अनवर्केबल हो जाएगा। ठीक है, तो कुछ निहित मुद्दे हैं जिसके समाधान की आवश्यकता है। अब निर्भर करता है कि समिति क्या रिकमेंड करती है, समिति किन विचारों को लेकर आती है, उसी के हिसाब से आगे बढ़ा जाएगा, उसी के हिसाब से विचार विमर्श वगैरह होगा। तो देखते हैं नेक्स्ट डेवलपमेंट क्या आता है, नए मुद्दे नई बातें क्या इसमें आती हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू.